The super fast YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी से बात करने वाला हूं फॉरेन पेनी स्टॉक के बारे में। अभी आप देखेंगे स्क्रीन पर तो एक कंपनी है और ये फॉरेन का कंपनी है, बियॉन्ड लिमिटेड। और यहाँ पर प्राइस आप देखेंगे तो इंडियन रुपीज़ में नहीं है, डॉलर में है। तो यदि आप इंटरेस्ट रखना चाहते हैं, यदि आप stock market में पैसा इन्वेस्ट करते हैं और फॉरेन कंपनी में करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता दूं कि यहाँ पर जो कंपनी है ये बियॉन्ड लिमिटेड, इसके बारे में कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन। तो ये बियॉन्ड कंपनी टेलीकम्युनिकेशन का कंपनी है और इसका आप देख सकते हैं 2016 में रेवेन्यू 978 करोड़ डॉलर है यूएसडी में। इसको आप इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट कर सकते हैं। और कंपनी का फाउंडेड यहाँ पर डेट देख सकते हैं 2009 है और इसका हेडक्वार्टर नीदरलैंड में है। तो इतना इन्फॉर्मेशन आप सभी को पता होना चाहिए। अब आ जाते हैं इस स्टॉक पर। तो कंपनी का नाम तो पता चल ही गया, बियॉन्ड लिमिटेड है। और प्राइस अगर देखेंगे तो 2.15 डॉलर है। इसको अगर हम इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करते हैं तो देख लेते हैं कितना हो जाता है। तो इंडियन रुपीज़ में हमने जब कन्वर्ट किया इसको तो लगभग एक सौ सत्तावन रुपये हो जाता है पूरा पूरी, ठीक है। तो दोस्तों ये जो स्टॉक है अभी प्रेजेंट टाइम में दो डॉलर के आसपास में है, ठीक है। अब हम चलते हैं थोड़ा सा बैक, यानी पाँच दिन का डेटा मैं आप सभी को दिखाता हूँ। और पाँच दिन में अगर आप देखेंगे सबसे लास्ट में 27 अगस्त के दिन, तो 27 अगस्त के दिन इस शेयर का प्राइस था 1.96 डॉलर। तो मैं यहाँ पर लिखते हुए चलता हूँ, 27 अगस्त के दिन 1.96 डॉलर था, ठीक है। अब थोड़ा सा और बैक हम चलते हैं, एक महीना का डेटा मैं आप सभी को दिखा रहा हूँ। और अगर आप देखेंगे इस जगह पर सत्रह अगस्त के दिन, तो 17 अगस्त के दिन इस शेयर का प्राइस था 1.59 डॉलर। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 17 अगस्त 1.59 डॉलर। और अभी जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ 3 सितंबर के दिन, तो आज इस शेयर का प्राइस है 2.15 डॉलर, ठीक है। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक अगर हम देखें तो लगभग 16 दिन होता है, 15 से 16 दिन होता है। 15 से 16 दिन में कितना प्रॉफिट ये शेयर दिया है ये हम जान लेते हैं। तो मैं इसको कन्वर्ट कर लेता हूँ पूरा का पूरा इंडियन रुपीज़ में। तो 2.15 का हो जाता है एक सौ सत्तावन रुपीज़। और हम देख लेते हैं 1.97 का कितना हो जाता है, 96 है, 97 नहीं है, तो एक सौ तैंतालीस रुपये हो जाता है। और इसके बाद है 1.59, तो 1.59 का प्राइस हो जाता है एक सौ सोलह रुपये, ठीक है। तो अब मैं आ जाता हूँ फिर से इस शेयर पर। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे दोस्तों तो स्टार्टिंग में 17 अगस्त के दिन इस शेयर का प्राइस था एक सौ सोलह रुपये, ओनली एक सौ सोलह रुपये था। और 3 सितंबर के दिन यानी आज के दिन इस शेयर का प्राइस है एक सौ सत्तावन रुपये। तो अब हम देख लेते हैं कि यदि 17 सितंबर के दिन इस शेयर को अगर हम खरीदते हैं तो आज के दिन मुझे कितना प्रॉफिट होता। तो मैं यहाँ पर कैलकुलेटर भी ओपन कर लेता हूँ। तो कैलकुलेटर हमारा यहाँ पर आ चुका है। तो एक सौ सत्तावन और माइनस हम करते हैं 116, तो अगर आप देखेंगे तो इकतालीस रुपये का प्रॉफिट हुआ है। तो इसको हम मान के चलते हैं चालीस रुपये ही, ठीक है। चालीस रुपये प्रॉफिट हुआ है एक सौ सोलह रुपये पर, और इंटू हम कर देते हैं हंड्रेड ताकि हमें पता चल सके कि कितना परसेंट का प्रॉफिट हमें मिलता। तो लगभग लगभग पैंतीस परसेंट यहाँ पर हमें दिखा रहा है प्रॉफिट, ठीक है।